क्योंकि हमारे तीनों पैलिस्स ने अपने अपने बजटिंग करके आप लोगों से शेयर किया ये तो इन लोगों को तीनों को एक मैं कहती हूँ appreciation इतनी है मेरी तरफ से इस वक्त कि जो जमाने में हम गुजर रहे हैं और जिस time से हम गुजर रहे हैं वहाँ पर budgeting करना ना सिर्फ जरूरी हो गया है बलके हमारे पास और कोई choice भी नहीं है देखिए इस segment को करने का मजाग बर तरफ एक दूसरे के साथ हम अच्छे मज़े मज़े से बातें कर रहे थे लेकिन इसका मकसद एक था कि हमारे पास अब से लेके इत के जो दो या तीन दिन रहे जाएंगे हमारे उसको मिला कर हमने देखना है अब हमारे पास कितने पैसे रखे हुए हैं हमने जकात निकाल दी हमने जो करना था वो कर दिया अब हमारे पास बचा क्या जो बचा है हमें उसमे के खाना पीना जरूरी है कपड़े जरूरी है treatment जरूरी है क्या जरूरी एक modifications जरूरी है और जाओं पर सबसे ज्यायां खाना जरूरी है पेट में व काना जरूरी हुआ टीन दिन कि प्ड़े यंगर अगर आपको लगता है कि लिकिन आज से यह इस चीजDJI बहुत जुरूरी है तोऔन जुझ करना कि हमारे पास दर viciousल क्या बजट है और हम उस बजट मेरे क्या बच्चत कर सकते हैं। बहुत खूब तीनों को खुराजी तहसीन के तीनों ने बजट में रहते हुए इस काबिल किया कि हाँ जी ये नहीं होगा कि हमसे नहीं होगा तीनों ने करकर दिखाया मेरे घर वाले जो ने अपने घर वालों तीनों सब को समझा ये मेरी फैमिली है और मेरी फैमिली को खाना कपड़े और ट्रीटमेंट सब कुछ मिलेगा हमाई नश्रियात में हमारे भाई अल्लामा जवादाभी साब भी शामिल हो चुकी है उनको खुशाम बीद कहते हैं अलेकुम जवाद भाई आपके आने से पहले हमने आज जितने भी पैनलिस्ट हैं उन लोगों को एक टास्क दिया और टास्क दिया हमने एक लिमिटेड बजट के अंदर मैं इसलिए ये आम फहम हम लोग इसलिए टीम के साथ बैट कर ये बातें इसलिए करते हैं कि हमारे भी घर के बजट्स हैं हमारी भी लिमिटेशन्स हैं हमें भी बचत रखते हुए खर्चा करना चाहिए एक होता है वांट एर एक होता ही नीड एक होती है जरूरत एर एक हो सब के कपड़े के ट्रीटमेंट्स हो गए या कोई स्किन से रिलेटेड हुआ या बजटिंग खाने की हुई कि हम लोग नौ लोग अगले दस दिन इसमें दो दिन एद के भी है कैसे बचत रख सकते हैं कि तना जुरूरी है बचत करना बिसमिल्लारमानुरहीम यह तो आपने सेग्मेंट आप करी है मैंने कहिए तो बिसकली एक टॉपिक है यह खुद एक उनवाल है अगर हम बजटिंग के तरह आजएं और अगर हम सेविंग के तरह आजएं अपने को नीडी जितना है हम उतना अगर नीड रखे तो मैं तो समझता हूं कि हमारे सेग्मेंट की कॉप इसको बचत करना आज आप देख लिजिए कि जो लोग अपने वह बचत से रखते हैं आप छोड़े दो दूसरों की बाते हैं को आपको कुई कंजूस कह रहा है को आपको माल दबायवा कह रहा है यह आपको पता है कि मैंने कितनी चादर में कितने पाउं पहलाने बिल्कुल स एक चाड बनाए और उसके बाद आप देखें कि मेरी ज़रूरियात क्या है फिर उसमें मुहिम क्या चीज़ है इसमें मुहिम यह कि मेरे एक पाक लिबास हो एक अच्छा लिबास हो एक अच्छी से मैं जूते भी पहनूं बच्ची अगर मेरे घर में तो उनको अच्छी च अपना बनाया है तो एक अच्छा अपना किसी मुमिन मुमिन भाई के लिए बना दे है अधीस में जिसने किसी बरहना मुमिन को लिबास पहनाया अल्ला उस दिन लिबास उसे पनायागा जिस दिन इनसानों को बरहना उठाया जाए जाए गा अगर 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 आपने ल का दूसरे को हलका से दे दिया मुनासिब नहीं है तो मैं चाहता हूँ एक की खुशियों में सब को बाटने की खुशियां बाटने से बढ़ती है और गम बाटने से कम होता है काम्याबी के साथ सेग्मेंट को पूरा मेसेज अक्रॉस करने पर कि आप लोगों ने से तरह का मैसेज करने पर इस पर अगरी किया की अब सब लोग मुबारख बात के मुस्ताइप कि क्यूंकि अगर देखने वालों में से किसी एक रहा कितना हमें जरूरी है अपनी चादर को देखकर फराएं आपको पहली शवालिया ने आपको दिया है आप करें बिलकुल करें लेकिन अगर अगर आपको ये तौफीक दिये कि आप दो जोड़े बना सकते हैं और तीसरा नहीं बना सकते हैं वजट से बाहर हो जाएगा तो वो स्पराफ में बहन या बहुन भी के लिए बनालीजे आपको उस दिन रब ताला एसे उठाएंगे लागा Metbed cris लिबास में उठेंगे परदे में ऊठेंगे लाज में उठेंगे अल्ला लाग्या में ऊठेंगे इससे प्यारी बात और क्या हो सकती है अल्लाह हूइए अक्बर आप जराल भाई चॉइसिस की बात करें, जवाद भाई ने बड़ी प्यारी बात की, आप बताएं कहां पर हैं और फिर बताएगा आपको क्या लगता है वजट्रींग के हवाले से पहले मैं यहां पर जो मैंने अब फ्यूजन नूडल्स में बना रहा हूं और यहां पर हमने मीट को मारिनेट कर दिया और एवन कॉण फ्लार अइक कोट करके हम इसको रख दिया डालडा कुकिंग ओल गरम हो रहा है वहन्स ओल गरम होता हम इसको फ्राइ करेंगे दूसरी तरफ मैंने नूडल्स जो थे उनको इस तरह से गरम पानी में बॉल करके सोक करके रख दे ता पहले कि अगर बात करें जब responsibilities नहीं थी अब बहायात थे तो मैं बहुत फ़जूल खर्च इंसान था इंसान गरता है तो मतलब जो भी पैसे आते थे कभी सोचा नहीं के responsibilities आएंगी और अखरजात संबालने पड़ेंगे और चीज़े संबालने पड़ेंगे अब जब responsibilities आ ग यह है कि मैं जो भी चीज़ खरीदता हूं कोशिश ही करता हूं कि अच्छी खरीदूं ताके लंबी चले बिल्कुल ठीक है और दूसरी चीज़ यह है कि हमेशा मेरी नेचर में अब मैं यह तो अभी कमी शलवार की बिकॉस अब रम्दान अधरवाइस मैं ने एक कलर सेलिक के है सफेद माशाला ठीक है ठीक है मैं एक वाइट कपड़ा पहनता हूं और बस हमेशा मेरा सिगनेचर है कि मैं वह वाइट टी-शिर्ट के अंदर ही रहता हूं माशाला ताके मैं ज्यादा खर्ची ना कर पाऊं यानि कि आप भी बजट के अंदर अब आ गया है के लाइट में एक सेलेक्ट किया वाइए एक कलर के अलमारी खोली वाइट टी-शिर्ट निकाला पहना नीचे जीन्स पहनी फैनेश बिल्कुल चीक है बिल्कुल चीक हो गया बिल्कुल सही है कि ये बड़ इच्छी बात की जवाद जराल भाई ने कि मैं बजट के अंदर आगया हूं हम इरम की तरफ जाते हैं इरम जाहिर बींग डिजाइनर आपको 10,000 चीजें फेस करनी पड़ती हैं जिसमें सरे फैरेस में से अगर टॉप 3 और 4 की बात की जाए तो छूटते ही लोग ये कहते हैं कि ये बहुत महेंगा है ये से कम में बन सकता है या नहीं जब कम की बात आती है तो फिर कॉम्प्रोमाइस की भी बात आती है तो जब हम डिजाइनर के पास भी जाएं हमें कपड़े भी बनवाने हो तो हम इस चीज का जहन में पहले से एक नोशन रखें कि अगर आपने कम में बनवाना है तो फिर कॉलिटी भी कम होगी जी इरम माया यह बात आप में बिलकुल सही कही है कि जब कॉस्ट किसी चीज की कम आती है तो जहरे पिर आपको कहीं ना कहीं कंप्रोमाइस करना पड़ता है या तो आप कपड़े में कंप्रोमाइस कर लेंगे या फिर आप उसका काम कुछ कम करवा लेंगे लेकिन मैं तुम्हें ये बात बता हूँ, honestly, मेरी ये कोशिश होती है कि मेरे पास जो भी आए ना वो खुश होके जाए और उसका दिल बड़ा होके जाए, बलकि अगर मैं छोटा सही हा तुम्हें वाकिया बता हूँ, कि मैं अपने एक वेंडर के पास बैठी थी, तो वहाँ पर एक खातून मेरे बराबर बैठी वी शॉपिंग कर रही थी, और जब उन्होंने डुबटा ले लिया, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा हूँ, दुकान दार वो वापस नहीं ले रहा था, तो मैंने का अच्छा, आप ये अच्छा लग रहे, वो खातून कुछ अफोर्ड नहीं कर सकती थी, उनकी बेटी की शादी थी, मुझे वो जोड़ा बना के इतनी खुशी हुई थी, मैंने का था, आप मेरे पास आएं, आपकी बेटी को जोड़ा मैं बना के दूँगी, और फिर उस बच्ची की पसंद का जोड़ा मैंने बना के दिया था, और मेरा दिल उस पे इतना बड़ा हुआ था, क्योंकि उसकी खुशी हुई, और मुझे अल्ला ने जो हुनर दिया था, और पैसा आनी जानी शै, इस पे कभी भी स्टक नहीं होना चाहिए, दूसरों के लिए करना चाहिए, छोड़ा सा व झाल